Good evening all of you, मैं केतन आपसे का स्वागत करता हूं अपने परिवार techpur में। तो जल्दी से आ जाइए, फिर हम स्टार्ट करेंगे। जल्दी से आ जाइए, फिर स्टार्ट करते हैं। कुछ दो तीन चीज़ों के नए अनाउंसमेंट भी आपको बताने हैं, कुछ चीज़ें हैं, कल के क्लास का शेड्यूल भी बताना है। तो जल्दी से क्या करेंगे, जल्दी से आ जाइए, फिर हम स्टार्ट करते हैं अपना जो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन। और जल्दी समय बर्बाद नहीं करेंगे, फटाक से फटाक से क्वेश्चन करेंगे, रैपअप करके घर पे जाइए, आराम करिए या पढ़ाई लिखाई करिए, ठीक है। तो पहले आइए, फिर हम स्टार्ट करते हैं। एक एक बार क्या करो, शेयर कर दो, एक एक बार शेयर कर दो, कमाल करते हो, धर्मेंद्र बोल रहे हैं। जल्दी जल्दी से क्या करेंगे, एक सेकंड, दस दस सेकंड लेंगे और सारे लोग शेयर करेंगे हर जगह, फिर हम स्टार्ट करेंगे अपना सेशन। एक बार सभी लोग शेयर कर देंगे। अच्छा, बड़ा डर लग रहा है मेरे सब्जेक्ट से। भाई साहब मेरे सब्जेक्ट्स, मेरे सब्जेक्ट तो सरल सरल हैं, बहुत क्यूट से हैं, बहुत क्यूटी प्यूटी से हैं, इसमें क्या डर है? सर आप अपने सब्जेक्ट का रिवीजन का कुछ करवाइए सर, सब्जेक्ट के रिवीजन का कुछ कराऊं। देखो सबसे पहले तो ये है कि एक अनाउंसमेंट जो करना है वो ये करना है कि भाई जिन्होंने, जो शख्स और जो शख्सियत जिन्होंने क्या किया था, जिन्होंने हमारा JHARKHAND AE का बैच लिया था और जिन्होंने अभी JHARKHAND AE का बैच नहीं लिया है, वो एक मौका और है भाई, फटाक से ले लीजिए JHARKHAND AE का जो मेंस का बैच चल रहा है। क्योंकि कल यहाँ पर जिनको नहीं पता मैं बता दे रहा हूँ, कल शाम को पाँच बजे पाँच जीरो जीरो पी एम पर आपका इसमें नया सब्जेक्ट स्टार्ट होने वाला है जो कि इंग्लिश होगा, ठीक है ना, जो कि क्या है, इंग्लिश होगा, जो आपकी आनी है। तो <coughs> ये है शाम को शाम को पाँच बजे कल JHARKHAND AE मेंस बैच में, जो पेड है, नौ सौ निन्यानवे का कोर्स है, जिन्होंने नहीं लिया तो ज्वाइन कर लें, कल से इंग्लिश स्टार्ट हो रही है, फिर पिछड़ जाओगे। रहती है बात मेरी, मेरी बात रहती है सॉइल की, ठीक है ना। तो सॉइल मैं स्टार्ट करने वाला हूं इसी बैच में, एई मेंस बैच में, मेंस के लिए, ठीक है ना। ये कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चन वाली क्लास है, ये सात बजे स्टार्ट होगी, कल नहीं होगी, सात ए एम से होगी नाइन ए एम तक, ठीक है ना। कल नहीं होगी, ये होगी जब मेरा मन होगा, मतलब कि <laughs> मतलब कि दो तीन दिन बाद, ठीक है, दो तीन दिन बाद ये वाली स्टार्ट हो जाएगी सुबह सात बजे, और ये कल स्टार्ट हो जाएगी इंग्लिश की। बाकी बचता है आपका रिवीजन क्रैश कोर्स, वो भी दो अक्टूबर को फंक्शन है एक्चुअली कुछ Exampur में एनिवर्सरी वाला, तो उसके बाद टाइम टेबल लॉन्च होंगे, तो उसके बाद हम स्टार्ट कर देंगे आपका क्रैश कोर्स भी, ठीक है। चलिए और बाकी रिवीजन तो होगा ही, जल्दी से क्या करेंगे शेयर कर दो भाई, फिर हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो ये कुछ था, जिन्होंने एई का मेंस का बैच नहीं लिया है वो जल्दी से ले रहे हैं। और राजस्थान जेई जो पेड हैं, पेड कोर्स वाले, वो परेशान ना हो, सिलेबस आपका होगा। पहले फोकस झारखंड एई का सिलेबस में है क्योंकि इनका पेपर है नवंबर में स्टार्टिंग वीक में, तो आप परेशान मत हो, ठीक है। इनकी क्लासेस ऑलरेडी तुम लोगों की चल रही, जितेंद्र सर पढ़ाई रहे हैं, इंग्लिश तुम्हारी स्टार्ट हो जाएगी, बाद में मैं भी आ, आ रहा हूँ, ठीक है, दो घंटे लगातार। सात से नौ तो ज्योग्राफी है, फिर सुबह सात से नौ ज्योग्राफी। देखो झारखंड एई वाले जो हैं उनसे ये चीज़ क्लियर कर ली गई थी कि आपको फ़र्क तो नहीं पड़ता कि अगर आपकी क्लास राजस्थान जेई के साथ क्लास करे या किसी और नॉन टेक के साथ क्लास करे, तो उन्होंने कहा मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि मेरी उनकी प्रायोरिटी अभी ये सब्जेक्ट्स हैं, ना कि ज्योग्राफी हिस्ट्री, ठीक है। <clears throat> चलिए फिर स्टार्ट करते हैं भाई। जितेंद्र सर की क्लास कब से होगी? जितेंद्र सर की क्लास लगातार चल रही है झारखंड ए मेंस बैच में, लगातार दो से चार चलती है उनकी दोपहर में, दो घंटे डेली चलती है, ठीक है ना। अभी तक कोर्स नहीं लिया तो जल्दी से कोर्स लेंगे उसे, ठीक है। और कुछ? दो अक्टूबर को गांधी लाल बहादुर शास्त्री का जी का बर्थडे है, अच्छा ठीक है। सर हमारा पेपर भी एक नवंबर में है, आपका पेपर एक नवंबर में है, तो आपका तो सब हो ही गया ना। यही वाले, यही वाले विद्यार्थी, आपका तो सब हो ही गया ना। आपका रिवीजन कराना तो रिवीजन तो, रिवीजन तो हो ही जाएगा भाई, इनका भी स्टार्ट करना है, बात को समझो, गहराई पर जाने की कोशिश करो। चलिए चलो अब स्टार्ट करते हैं। तो ये कुछ चीजें थी। हाँ, और एक और चीज, कल आपकी क्लास नहीं होगी, मेरी होगी, मेरी क्लास कल होगी, बाकी क्लासेस नहीं होंगी। यानी कि जो सुबह आपकी सात बजे क्लास चलती है, जो आपकी सुबह क्लास चलती है सात बजे, ठीक है ना, सेवन ए एम पे जो क्लास चलती है किसकी, ज्योग्राफी की, राजस्थान वालों, ये क्लास नहीं होगी कल। आठ बजे जो जो यूट्यूब पे क्लास चलती है ज्योग्राफी की, ठीक है ना, हाँ ज्योग्राफी की, ये भी नहीं होगी। और जो नौ बजे जो आपकी हिस्ट्री की क्लास चलती है वो भी नहीं होगी, ठीक है ना। ये तीन क्लासेस जो नौ बजे तक का शेड्यूल में है ये कल नहीं होंगी, ये कल इनका ऑफ रहेगा, ठीक है ना। विवेक सर का कल स्पेशल सेशन है करंट अफेयर्स का, वो सुबह छः बजे से करंट अफेयर का विवेक सर का कल स्टार्ट हो जाएगा और रात को शाम को छः बजे तक चलेगा, यानी कि छः से छः, छः से छः यानी कि बारह घंटे का नॉन स्टॉप करंट अफेयर अभी तक का जितना पूरा जो भी है उसमें, ठीक है ना, जितना बीत गए हैं सबका इकट्ठा। तो इस इस पर्पज से नौ बजे तक तो सुबह की क्लासेस नहीं चलेंगी और Exampur मेन चैनल पे तो खैर कोई भी क्लास नहीं चलेगी। तो मे भी आपकी और भी अगर ऐप में नॉन टेक क्लासेस तो मे बी ऑफ हो सकती हैं, लेकिन फिलहाल ये ऑफ होगी। और बाकी मेरी क्लास कल होगी, जितेंद्र सर की भी रात वाली क्लास होगी क्योंकि ये छः बजे के बाद लाई करती है, ठीक है। तो ये थी कुछ चीज़ें। चलते हैं फिलहाल हम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ। जल्दी शेयर कर दिए, मेंस ए के लिए समझ समझ लिया था इसलिए। चलिए चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपकी स्क्रीन में आ चुका है और ये कुछ कहने की कोशिश कर रहा है। क्या बोल रहा है? एल्टीमेट्री में भी depicted most accurately by. Altimetry, देखो ये सबसे पहली बात आती है, एल्टीमेट्री होता क्या है। हम्म, जो भी होता है तो पहला यहां होगा अभी ये। Altimetry may be depicted most accurately by, किस चार में से चार ऑप्शन दे रखे हैं, किसके द्वारा सबसे सही, सबसे एक्यूरेट तरीके से एल्टीमेट्री डिपिक्ट की जा सकती है, निकाली जा सकती है। अरे जितेंद्र सर की क्लास जो चल रही है वो लगातार चलेगी बेटा, मैंने अभी कोई ऐसा बोला कि एक क्लास बंद होगी, जो चल रही है वो चलेगी, बाकी और ऐड होंगी। जल्दी बताओ टेस्ट सीरीज कब से? टेस्ट सीरीज ए की नहीं आएगी, सॉरी, क्योंकि उसके लिए हमारी ऐप अभी डिजाइन नहीं है इस तरीके से कि हम ए की टेस्ट सीरीज आपको दे पाएं, क्योंकि आप लोग फिर बाद में गाली दो, इससे अच्छा हम उस चीज को निकालेना वो ज्यादा बेहतर है। हाँ, तो इसका क्या है? कंटूर लाइंस, बिल्कुल सही। अब बात करते हैं सर एल्टीमेट्री होता क्या है। देखो एल्टीमेट्री एक प्रकार का एल्टीमेट्री मेजरमेंट होता है, किस चीज का होता है, जिससे हम हाइट को, हाइट और एल्टीट्यूड को मेजर करते हैं। क्या करते हैं? हाइट और एल्टीट्यूड को मेजर करते हैं, वो हम एल्टीमेट्री कहलाता है, ठीक है ना। तो क्या इसकी डेफिनेशन हो जाएगी? Altimetry is a measurement of height और एल्टीट्यूड, और ये सबसे सही तरीके से किसके द्वारा हो सकता है? कंटूर्स लाइन के जरिए हो सकता है। बात क्लियर है? चलिए, तो पहला क्वेश्चन आपका खत्म हुआ। सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या बोल रहा है? Which one of the following errors is more severe in plane table surveying. Plane table surveying में सब ऐसी कौन सी एरर वो जो ज्यादा सीवियर, ज्यादा मेजर, ज्यादा इंपॉर्टेंट, ज्यादा खतरनाक होती है, जिसको हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, एतवार नहीं कर सकते उससे। चलो, which one of the following errors is most severe in the plane table surveying, height और altitude. Avinash Jindal ji, like share subscribe कर। सही बात, हेमंत ने कुछ कह दिया, हमने फिर नहीं देख पाया। बी और डी बोल रहे हैं, देखो देखते हैं। प्लेन टेबल सर्वेइंग आपने सर्वेइंग में पढ़ा होगा, कोई नया शब्द नहीं है आपके लिए, ठीक है ना। तो ये बोल रहा है जो एरर होती है most, which of the following error most severe, सबसे ज्यादा इसमें कौन सी सीवियर एरर होती है। मान लो जैसे अगर आपको सिर्फ प्लेन टेबल सर्वे ही पता है, मान लो फॉर एग्जांपल आपको समझ नहीं आ रहा क्या करें, ठीक है ना। जैसे हेमंत जोशी जी ने आंसर दिया डिफेक्टिव ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन देखो हमेशा याद रखो, अगर आपका ओरिएंटेशन ही प्लेन टेबल सर्वेइंग में गलत हो गया, डिफेक्टिव हो गया, तो जाहिर सी बात है आपकी बाकी की पूरी प्लॉटिंग खराब हो जाएगी। तो सबसे सीवियर एरर हम किसको मानते हैं? डिफेक्टिव ओरिएंटेशन को। किसमें? प्लेन टेबल सर्वेइंग में, ठीक है ना। तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इसी प्रकार से हम आगे बढ़ते हैं, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपका ये रहा, क्वेश्चन नंबर थ्री आपकी स्क्रीन पर ही रहा। The process of determining the location, the process of determining the location of station occupied by the plane table is called as. The process of determining the location on the map occupied by the plane table is known as.
क्या कहते हैं इसको, क्या करना है, क्या पूछ रहा है। देखो ऐसी प्रोसेस जिससे हम ये डिटरमाइन करते हैं लोकेशन ऑफ अ स्टेशन, स्टेशनों की लोकेशन को डिटरमाइन करने के का जो प्रोसेस होता है प्लेन टेबल में, वो उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है एकदम करेक्ट रिसेक्शन, ठीक है ना। क्या कहा जाता है उसको, रिसेक्शन उसे कहा जाता है। बात क्लियर है, डी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। तो ये चीज जिसको जो गलत बोल रहे हैं तो एक बार उसको क्रॉस चेक कर लेंगे, ठीक है। चलिए तो बात क्लियर हो गई। क्या कर रहा है, लोकेशन को डिटरमाइन करने का तरीका बता रहा है, ठीक है ना। वो प्रोसेस जिससे हम प्लेन टेबल पे लोकेशन को डिटरमाइन कर सकते हैं वो आपका रिसेक्शन कहलाता है, ठीक है। सिंपल डेफिनेशन है यही रिसेक्शन की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर बोल रहा है which one of the following figures are equal to one एकड़। कुल मिला के बात इतनी कही गई है, बात बहुत सिंपल है, इतनी भी सिंपल नहीं है फिर भी सिंपल है। एक एकड़ की बात की गई है, किसकी, वन एकड़ बोल रहा है, एक एकड़ किसके बराबर होता है, कई तरीके की चीजें हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं, बोल रहा है स्क्वायर फीट। सबसे पहले बोल रहा है कि एक एकड़ क्या four three five six zero square feet के बराबर होता है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है ना। तो हम यहां पर लिख लेते हैं, यहां पर इसको स्टार लगा के लिख लो, वन एकड़ equal to four three five six zero square feet. बात क्लियर है। एक एकड़ किसके बराबर हो गया, एक एकड़ हो गया four three five six zero square feet, यानी कि ये वाला तो सही बैठ गया। अब दूसरा इसी में देखते हैं, एक एकड़ अगर मैं इस, इस यूनिट घंटास के हिसाब से देखूं तो एक एकड़ चालीस घंटास के हिसाब से लिया जाता है, तो ये भी एकदम करेक्ट है, तो ये भी सही है, ठीक है। अब गंटू, ये गंटूस चेन के हिसाब से देखते हैं, ठीक है ना। तो यहां पर देखना, एक एकड़ अगर हम लेंगे, ये गलत है लेकिन इसको हम सही बता देते हैं। एक एकड़ अगर लेते हो तो गंटर्स चेन के हिसाब से कितना पड़ेगा, ten into the ten to the ten into Gunter's chain. बात क्लियर है, ये रहा एक एकड़ इसका, ठीक है ना। तो वो भी तो सही दे रखा है, ये भी सही है, गलत कहाँ, ये भी सही है, टेन और गंटर चेन का स्क्वायर, ठीक है ना, ये भी सही दे रखा है। अब यार्ड्स में, स्क्वायर यार्ड्स में पूछा है, एक एकड़ चार हजार आठ सौ पचास स्क्वायर यार्ड होता है, ये गलत है, ठीक है ना। तो इसमें क्या लिखेंगे, एक एकड़ जो आपका होता है, अगर मैं स्क्वायर यार्ड में देखूं तो अड़तालीस सौ पचास ना होके इसी के इर्द गिर्द है अड़तालीस सौ चालीस, ठीक है ना, अड़तालीस सौ चालीस स्क्वायर यार्ड, ठीक है ना, ये आपको याद कर लेना है। तो कुल मिला के ये वाला सही है, ये वाला सही है, ये वाला सही है, वन टू थ्री सही है और फोर्थ आपका गलत है क्योंकि अड़तालीस सौ पचास ना होके अड़तालीस सौ चालीस स्क्वायर यार्ड होता है एक एकड़। तो यानी कि one two three are correct, तो वन टू थ्री आर करेक्ट कहाँ गया, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर फोर का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है बेटा, ठीक है, वन टू थ्री इसका करेक्ट है।
देखिए अजय सर की जितनी भी क्लासेस हैं वो अब कल से वो घर से लेंगे, लैपटॉप से लेंगे, तो जाहिर सी बात है अब वो सिलेबस को जल्दी जल्दी कराने की और अच्छी तरीके से कराने की कोशिश करेंगे, क्योंकि ऑफिस में दिक्कत है इस समय स्टूडियोज़ की बहुत ज़्यादा, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा दिक्कत है, मारामारी है, और ऐसे टाइम पे टेक्निकल को साइड कर दिया जाता है, तो इससे अच्छा साइड हो, उससे अच्छा घर पे बैठे करा लें, वो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसी में अगला question, question number five, turning of a theodolite telescope in a vertical plane by 180 degree about the horizontal axis. ये क्वेश्चन मैं करा चुका हूं, बस यहां पर 180 डिग्री का जिक्र कर दिया इन्होंने, बाकी चीजें तो सेम ही है। क्या बोल रहा था, turning the theodolite telescope in a vertical plane about the horizontal axis, ये इसके बाद हो चुका था। हाँ। अब क्या हो गया, तुम लोग मेरे में तुरंत डिफेक्ट बता देते हो यार, क्या हो गया इसमें, किसमें क्या गलत कह दिया मैंने? हाँ सही तो है, सही है तीसरा ऑप्शन, क्या दिक्कत है उसमें, एकदम करेक्ट है। चलिए हम कहां थे, हम यहां थे। बताइए, देखो क्या बोल रहा है, थियोडोलाइट टेलीस्कोप को टर्न कर रहा है, वर्टिकल प्लेन में कर रहा है और हॉरिजॉन्टल के एक्सिस अबाउट में कर रहा है, ठीक है ना, वर्टिकल प्लेन में और हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा, सी ऑप्शन करेक्ट है। यहीं पर अगर उल्टा कह देता, कह देता हॉरिजॉ क्या कर रहा है अभी, हॉरिजॉन्टल एक्सिस में कर रहा है, अब वर्टिकल एक्सिस में करे, अगर किस पे अभी हॉरिजॉन्टल एक्सिस के थ्रू कर रहा है, वर्टिकल एक्सिस करेगा तो ट्रांसलेटिंग ना होके क्या हो जाएगा, स्विंगिंग हो जाएगा। तो पिछली बार भी इसी में कंफ्यूजन था, तो अब इस कंफ्यूजन को मैंने फिलहाल आपने ये क्वेश्चन कर रखा है लेकिन फिर से आ गया, तो आप मन में कोई डाउट मत पालना, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स आपकी स्क्रीन पर, which one of the following, which one of the following condition require geodetic surveying. इनमें कौन सी ऐसी कंडीशन है जिसके लिए हमें जियोडेटिक सर्वे करना पड़ेगा? आपको पता है सर्वे दो तरीके के होते हैं, प्लेन और जियोडेटिक। अब बताइए इनमें कौन सी ऐसी कंडीशन आ गई जिसके जिसके लिए आपको जियोडेटिक सर्वे करना ही पड़ेगा? जल्दी से, लोग शेयर नहीं कर रहे हैं, लाइक नहीं कर रहे हैं, मैं सोच रहा हूं थोड़ी सी भीड़ जुड़ जाए तो दो तीन आज बातें करनी है, जरूरी है, बेहद बेहद जरूरी है वो बातें। बिल्कुल सही। देखो सर्वे ऑफ अ कंट्री, देखो बात कुल मिला के बात ये हो गई कि जब हम किसी भी पर्टिकुलर कंट्री का सर्वे करते हैं तो हम क्या जियोडेटिक सर्वे करते हैं, तो इसीलिए क्या हो गया, सर्वे का कंट्री का कंट्री का सर्वे करोगे तो जियोडेटिक सर्वे का सारा लोगे। जियोडेटिक सर्वे क्या होता है, जिसमें हम अर्थ के कर्वेचर को कंसिडर करते हैं, है ना, इतना तो पता ही होगा। तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट है और आपने एकदम सारे लोगों ने सही ऑप्शन दिया। क्वेश्चन नंबर सेवन बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर सेवन में कि which one of the following is not strictly a method of remote sensing. इसमें से कौन सा is not strictly a method of remote, कौन सा इसमें रिमोट सेंसिंग का मेथड नहीं है। Which one of the following is not strictly a method of remote sensing. हाँ नहीं है पूछा है, नहीं है पूछा है, जल्दी बताएंगे और शेयर करते रहेंगे। बताइए, thermal and multi spectral scanning, microwave sensing, earth resource satellite, remote sensing की बात कर रहा है। थोड़ा सा दिमाग दौड़ाओगे तो भी कर सकते हो इसको। डी ऑप्शन करेक्ट बोल रहे हैं लोग। हाँ, स्टेरियोस्कोपी मुझे पूर्णतः पता है कि तुम्हें ये बात नहीं पता होगी स्टेरियोस्कोपी क्या होती है, लेकिन आपने इसका आंसर सही दिया। मैं इस इसलिए बोल रहा हूं कि आपने थोड़ा दिमाग लगा लिया होगा कि सेंसिंग हो गया, अर्थ रिसोर्स सैटेलाइट हो, ये सब रिमोट सेंसिंग है, स्टेरियोस्कोपी नहीं होता है, ठीक है ना। अब ये होता क्या है, अगर इसके बारे में जानने में थोड़ा सा इच्छुक हो तो ये एक फिनोमेना होता है किसमें, हाँ हाँ समझ रहे हैं, हिंदी कैसे करूं, समझ रहे हैं बेटा, थोड़ा रुक जाओ, इसको बता लें फिर हिंदी का भी बता देंगे, ठीक है। ये क्या होता है, ये एक फिनोमेना होता है परसेप्शन ऑफ डेप्थ के लिए फाइंड करने के लिए, ठीक है ना। Phenomena of perception of depth, ठीक है ना। डेप्थ के बारे में अगर कोई परसेप्शन हमें निकालना होता है तो उस फिनोमेना के जरिए निकालते हैं, किसके, तो उसे हम कहते हैं stereoscopy through a binocular vision. किसकी हेल्प से निकालते हैं, थ्रू आ, थ्रू आ बाइनोकुलर। अब ये मत पूछना ये सब क्या होता है, ठीक है ना, बस याद कर लो यही है। ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कभी कभी एकाएक, ठीक है ना, तो इसलिए आपको बस ध्यान रखना है। बात क्लियर है? चलिए जल्दी से शेयर कर देंगे, फिर हम आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट आपकी स्क्रीन पर आ चुका है बहुत शानदार तरीके से। बोल रहा है object on the top of a hill 10 meter high is just visible above the horizon from a station sea level. The distance between the station and the object निकालना है। एकदम डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। Distance of a visible horizon पूछ रहा है, the distance between the station and the object. है ठीक है। हाँ, ये जो नीचे टाइमर चल रहा है, मेरी क्लास इतने घंटे तक लगातार चलेगी अब, ठीक है ना, और इसके बाद करंट अफेयर स्टार्ट होगी। चलिए बी ऑप्शन कैसे निकाला, बी ऑप्शन बोल रहे हैं यानी कि थ्री पॉइंट एट फाइव थ्री। एक बार जरा चेक करना, डी भी बोल दिया, ए भी बोल दिया है, ओके सुमित भी बोल दिया है, और कुछ बी को लॉक किया जाए, ऐसा कुछ बातें की गई हैं। फॉर्मूला कौन सा लगाया है? डिस्टेंस आपको निकालना है तो सॉरी, डिस्टेंस आपको निकालना है तो कौन सा फॉर्मूला बेटा लगाया है बताइए, कौन सा लगाया है? 3.853, 3.853 अंडर रूट में एच, यही लगाया होगा शायद। 3 पॉइंट, हमें क्या निकालना है? डिस्टेंस निकालना है। Distance of visible horizon d equal to 3.853 under root h, यही निकाला है। अरे कल एक्चुअली विवेक सर का इवेंट है, ये टाइमर जो नीचे चल रहा है ना 7 घंटे 41 मिनट, तो आफ्टर 7 आवर्स 41 मिनट के बाद विवेक सर का करंट अफेयर महामैराथन 12 घंटे का आएगा। तो इस चक्कर में कल 9 बजे की Exampur मेन चैनल पे सारी क्लास ऑफ रहेंगी 6 बजे तक, ठीक है ना, इसलिए मैंने आपको बोला अंडर रूट एच, ठीक है ना। अब इसमें जब हम वैल्यू रखेंगे तो क्या रखेंगे, 3.853 अंडर रूट में एच में क्या रख दो यहां पर, बताइए भाई क्या रख, रख दिया आपने एच में, एच में क्या रख दिया, एच में ये 10 मीटर दे रखा है। इसका आंसर मैं आपको बता दूं, सुनो पहले नोटा ओटा सुनो, इसका जो आंसर है वो 38.53 होना चाहिए मेरे हिसाब से, जरा चेक करिए, जरा चेक करिए। इसका आंसर 38.53 किलोमीटर में दे रखा है, किसमें, किलोमीटर्स में, यूनिट को देख के जरा देखना, आप बोल रहे हो 3.853 यानी कि कहीं ना कहीं कुछ मामला गड़बड़ है। हाँ तो एच की वैल्यू 100 ही ली जाएगी, एच की वैल्यू 100 है, बिल्कुल सही, तभी मैच करेगा ही। हाँ वो गड़बड़ है, वो वहां वहां पर गड़बड़ है, वो एक, ऐसी कल भी एक क्वेश्चन में उसने एक जीरो का कुछ कर दिया था, ठीक है। चलिए तो अब बताइए, 100 मीटर ही है, 100 मीटर ही है, वहां पर उन्होंने जीरो हटा दिया, ठीक है ना। चलिए कोई दिक्कत नहीं, तो कुल मिला के आप समझ गए हो, ये ऑप्शन करेक्ट है। चलिए क्वेश्चन नंबर, अब ये मत कहना मैंने गलत बताया, मुझ पे आरोप लगाते रहते हो, आरोप प्रत्यारोप तुम लोगों के, गलत बताया, बता दिया वो एरर है वहां पर, ठीक है ना। फॉर्मूला आपके सामने रख के देख लियो। कल ऐसी ड्यूटी डेल्टा बताया, किसी ने बेहद गंभीर संगीन आरोप लगाए मुझ पर, क्या हाँ ये टाइपिस्ट सामने खड़े हैं, यही एरर करते हैं, यहां पर 100 की जगह 10 लिख दिया इनने, ठीक है। चलिए next question, the difference between the the difference between the apparent solar time and the mean solar time is known as the distance between the जल्दी, the difference between the apparent solar time and the mean solar time is known as, किसके बीच में डिफरेंस बोल रहा है? अपरेंट सोलर टाइम और मीन सोलर टाइम के बीच का जो डिफरेंस है उसको क्या कहते हैं? Real time, average time, equation of time या साइड साइड रियल टाइम।
The distance between apparent solar time, distance between, इसका सी ऑप्शन करेक्ट है बेटा, इक्वेशन ऑफ टाइम। इसका जो सही ऑप्शन होगा वो होगा equation of time. The difference between the apparent solar time and the mean solar time is always known as equation of time. ठीक है ना, ये हमें सब लोग डी क्यों दे रहे हैं, सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। अब फिर गलत बोलोगे, सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। हाँ, तुक्का में डी बोला, टेक्निकल जुगाड़ ने। मनु सिंह जी बोल रहे हैं साइड रियल, बताइए जरा कैसे, डेफिनेशन को थोड़ा एलेबोरेट करेंगी आप। इसका आंसर सी होगा जो डी बोल रहे हैं, गुप्ता इनवास डी, ये भी गलत है। अब देखो, अच्छा एकदम से आंसर बदल जाते हैं, सी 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 सी। अच्छा दो तरीके के लोग हैं, थोड़ी वार्तालाप भी करेंगे समय को पूर्णता बर्बाद करते हुए, कि दो तरीके के लोग होते हैं, एक तो अड़िग हो जाते हैं, कहते हैं कि नहीं आप गलत हो, और एक जैसी मैंने ऑप्शन बदला वो सबसे फिर वैसे ही ऑप्शन सब लोग आने लगते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन, और वो ये रहा क्वेश्चन नंबर टेन। इस, इसको गलत करोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। जल्दी क्वेश्चन नंबर टेन आपकी स्क्रीन पर, consider the following statements related to the properties of a good quality soil sample. ठीक है ना, स्टेटमेंट किससे रिलेटेड है, गुड क्वालिटी सॉइल सैंपल। ये जो यानी कि आपने अपने सैंपलर से कोई भी सॉइल सैंपल लिया है तो एक अच्छी क्वालिटी का सॉइल सैंपल आपको मिला है, ये आप कैसे पता लगाएंगे इन पैरामीटर्स के जरिए, बताइए। देखो एक बात तो आपको पता थी कि अगर आपको एक अनडिस्टर्ब सैंपल निकालना है, कम से कम अनडिस्टर्ब सैंपल हो, तो हमने क्या पढ़ा था, ये पढ़ चुके थे पहले कि एरिया रेशियो जो है वो उतना कम से कम होना चाहिए। तो कुल मिला के ये बात तो आपको पता ही थी, ये, ये बात आप पढ़ते आ रहे थे लगातार। दूसरी चीज क्या होनी चाहिए इसमें, cutting edge should be thick, inside clearance should be high, outside clearance should be low. यानी कि एक अच्छी सॉइल सैंपल प्राप्त करने के लिए और कौन कौन सी कंडीशन है, आंसर इसका डी आया बिल्कुल सही। और इसका चौथा है एरिया रेशियो कम होना चाहिए और आउटसाइड क्लियरेंस भी शुड भी कम होनी चाहिए। बात क्लियर है? तो यानी कि इसका ऑप्शन हो गया डी ऑप्शन करेक्ट है, वन और फोर। याद कर लो ये क्वेश्चन बहुत बार आया है अलग अलग पेपर से। मैं आपको एक चीज बता दूं, मैंने uppsc ae का पेपर की डीप एनालिसिस की, ठीक है ना, और उस एनालिसिस से ये पाया कि 85% क्वेश्चंस में इंजीनियरिंग सर्विसेज के रिपीटेड थे। ठीक है, अब मुद्दा आता है कि सर इस बार ऐसा नहीं होगा, तुम्हें पता है? तुम्हें कुछ नहीं पता है, ठीक है ना, तुम्हें सिर्फ उतना पता है जितना तुम्हारा दिमाग बोलता है। तो इंजीनियरिंग सर्विसेज के क्वेश्चन मस्ट है लगा के जाना, ठीक है ना। बाकी आप लोगों को वो हम लोगों ने लगवाए हैं, बाकी इधर उधर के भी मैं लेके आता ही हूँ क्वेश्चन। तो कुल मिला के इतनी प्रैक्टिस आपके लिए पर्याप्त हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। <clears throat> Question number eleven, क्वेश्चन नंबर 11 क्या बोल रहा है, ध्यान से देखना। क्वेश्चन नंबर 11 बोल रहा है आपसे the quantitative statement of a balance between water gain and losses. ध्यान से पढ़ो, the quantitative statement of the balance, मतलब एक, एक बढ़िया क्वांटिटेटिव स्टेटमेंट दिया, किस किस के बीच में बैलेंस बैठाया, बिटवीन द वाटर, मतलब कितना प्राप्त किया और कितना खोया। तुम इस जीवन में जो दुनिया में आए हो, क्या पाया तुमने, क्या खोया। Water gain and losses in a certain basin during a specified period of a time is which one of the following. ये चीज, अच्छा कुल मिला के स्टोरेज बोल रहा है ना तुमसे यार, अरे बोल तो वही रहा है कि एक पर्टिकुलर बेसिन में तुमने कितना गेन किया, कितना तुमने खोया, तो कुल मिला के क्या गेन, मतलब स्टोरेज ही की कुछ पूछ रहा है, तो यानी कि इसका क्या हो जाएगा, वाटर बजट इक्वेशन की कुछ बातें चल रही हैं यहाँ पर, चल रही हैं कि नहीं चल रही हैं, ठीक है ना। तो ए ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है ना। क्या लेकर आए थे, क्या लेकर जाओगे वाली वही फीलिंग है। पानी लेकर आया था, लॉसेस लेकर गया, तो बचा कितना, ठीक है ना, तो बचा वाटर बजट, ठीक है ना। चलिए <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12 आपकी स्क्रीन पर, और वो ये रहा। क्या बोलने की कोशिश है, the depth of a foundation depends upon, depth of a foundation depends upon, depth of foundation किस पर डिपेंड करती है, जल्दी से बताएंगे। The depth of a foundation depend upon, ये क्वेश्चन आप कर चुके हो लेकिन दूसरे रूप में। फिलहाल चलो उसका दूसरा रूप आ गया है, ठीक है ना। अब इसका बताना, ए और बी में कुछ जद्दोजहद चल रही है। क्वेश्चन नंबर 12 आपके सामने, देखो सबसे पहली बात तो ये क्लियर कर लो कि जो डेप्थ ऑफ फाउंडेशन है, ये चीज मैं पूछ चुका हूं, फिर भी आपने गलत बता दी, ठीक है ना। ए बी में कंफ्यूजन है, बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। सबसे पहले ये बात देख लो, किस किस पर डिपेंड है, स्कोर डेप्थ पर करता है, मिनिमम ग्रिप लेंथ पर करता है, डेप्थ होता है बियरिंग स्ट्रेटम। एक क्वेश्चन मैंने पहले कराया था ग्रिप लेंथ से अकॉर्डिंग, इसमें मैंने ग्रिप लेंथ के अकॉर्डिंग कुछ कुछ मैंने बात बोली थी। अगर मैं ग्रिप लेंथ की बात करूं, किसकी, ग्रिप लेंथ की, तो as compare to scour level, as compare to scour level grip length कितनी ली जाती है, ये मैंने बात बोली थी। As compare to the scour level grip length कितनी ली जाती है, जल्दी से बता देंगे मुझे। As compare to the scour depth the grip length is taken as, Hemant Joshi ji ने एकदम अच्छा आंसर दिया, क्योंकि जब मैंने पिछली बार ये बोला था तो आप इस पर मुझसे बहस कर रहे थे, आप कह रहे थे एक तो तुम लोग मुझसे बहस करने लगे, बहुत क्या कहते संगीन आरोप लगाते हो मुझ पर, ठीक है। तो क्या है ये टू बाई थर्ड के पीछे पड़े थे तब आप माने नहीं थे, ठीक है ना। तो इस बार को दोबारा बता दे रहा हूं, वन बाई थर्ड लिया जाता है ऑफ स्कोर लेवल, ठीक है ना, ऑफ स्कोर लेवल। अब कुछ लोग होंगे सर ये क्या बातें चल रही हैं, कुछ ऐसे भी होंगे वो ये कहेंगे सर ये क्या बोल रहा है, स्कोर डेप्थ क्या है, ये ग्रिप लेंथ क्या है, ये रैंकाइन डेप्थ क्या है, ये बियरिंग स्ट्रेटम।
ये क्या है ये फाउंडेशन? तो इसके लिए आपको सॉइल पढ़ना पड़ेगा। सॉइल पढ़ने के लिए आपको ये चीज़ें देखनी पड़ेंगी। सॉइल में जाओगे, फाउंडेशन वाले चैप्टर में जाओगे, थोड़ा डीप पढ़ोगे, एक दो पेज की चीज़ें होंगी, पढ़ लोगे तो हो जाएगा। नहीं पढ़ पा रहे हो तो मेरा रिवीजन आने का वेट करिए, जल्दी आने वाला है, ठीक है। चलिए, और संगीन आरोप मत लगाना। From the analysis of the rainfall data बोल रहा है at a particular station it was found that the rainfall of 400 mm had a return period of 20. Return period आपको गिवन है, ध्यान से आंसर करना, बहुत सरल होते हैं ऐसे क्वेश्चन। रिटर्न पीरियड कितना है आपको बोल रहा है पीरियड ऑफ <clears throat> 20 year, हर 20 साल पे, ठीक है ना। रिटर्न पीरियड 20 ईयर का है। चलिए, what is the probability of rainfall equal to और greater than 400 mm occurring at least at least one. जब एटलीस्ट की बात कर जाए तो फिर इन सक्सेस ईयर कितने दे रखे हैं, 10, यानी कि मेरे पास रिटर्न पीरियड का डाटा और एटलीस्ट आपसे पूछा है, तो कुल मिला के जो बातें होंगी वो कुछ कल वाली हो जाएंगी। P equal to risk जो हमने कल रिस्क निकाला था क्या हो जाएगा, one minus one minus one by T, और यहां पर जो टी होता है ये रिटर्न पीरियड होता है, ये टी जो होता है ये रिटर्न पीरियड होता है जो आपको गिवन है 20 ईयर्स। तो कुल मिला के जब बातें करेंगे हम लोग इस तरीके की तो एक बटे बीस हो जाएगा, और एन की पावर यहाँ पर कितनी 10 दे रखी है, कोई दिक्कत यहाँ पर होनी नहीं चाहिए। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो आंसर पूर्ण रूप से वन माइनस, इसको सॉल्व करेंगे कितना आएगा 0.95, 0.95 की पावर 10 ये आ जाएगा। तो 1 माइनस जीरो पॉइंट नाइन फाइव की पावर 10, बी ऑप्शन इसका करेक्ट है, किसी कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, ठीक है बेटा। चलते हैं इसी में अगले क्वेश्चन की तरफ। ऐसे क्वेश्चन क्विकली होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर और वो ये रहा, Which one of the following geometric features requires the magnitude of viewing angle and viewing distance? अब बात आती है, कुछ लोग ये ना कह दें कि सर ये वीविंग शब्द क्या होता है, ये क्या होता है, वीविंग शब्द क्या होता है, ठीक है ना, कहोगे नहीं, इतना तो लापरवाह नहीं होगे। Which one of the following geometric feature require the magnitude of viewing angle और वीविंग डिस्टेंस फॉर इट्स डिजाइन, यानी कि इनमें से जो चार चीजें दे रखी हैं, इन चार चीजों में हम किसकी डिजाइनिंग करते हैं, और जब हम वो डिजाइनिंग करते हैं तो हमें ये ये चीजों की जरूरत कहीं ना कहीं पड़ती है। कुल मिला के पूर्ण रूप से आपसे ये पूछ रहा है, और आपको पता होगा, हाँ कुछ लोग इसका सी ऑप्शन, ये राउंड अबाउट क्या होता है बताइए। तो रोटेटरी की जब हम डिजाइन करते हैं, ठीक है ना, जब फॉर्मूला एक रोटेटरी का होता है, रोटेटरी को जब हम डिजाइन करते हैं तो मुझे वीविंग एंगल और वीविंग डिस्टेंस पता लगाने होते हैं, ठीक है ना, तो उनकी जरूरत हमें वहां पर पड़ती है। इन ज्योमेट्रिक फीचर्स की हमें रोटेटरी को डिजाइन करते समय जरूरत पड़ती है। बहुत सरल चीजें। रोटेटरी के बारे में भी मैंने इसी क्लास में बता रखी संक्षिप्त जानकारी कि रोटेटरी आपकी कब बेनिफिशियल होगी, मिनिमम व्हीकल, मैक्सिमम व्हीकल, है ना, राइट एंगल कितना जो राइट एंगल जो डाइवर्टेड ट्रैफिक है वो कितना होगा, ये सारी चीजें आपको रिकॉल कर लेना। इसी क्लास में बताई 10 बजे वाली नेक्स्ट क्वेश्चन में, ठीक है। <clears throat> चलो अब कुछ लोग फिर संगीन आरोप लगाएंगे, मेरे ऊपर आरोप लगे हैं काफी तगड़े तगड़े, बताऊंगा उन आरोपों को। Which one of the following is the chronological sequence in regard to road construction और डिजाइन डेवलपमेंट। कुल मिला के ये बोल रहा है कि क्रोनोलॉजिकल यानी कि सबसे पहले कौन सी चीज आई, ठीक है ना। जब हम <clears throat> पहले की स्टडी करते थे, जब पहले की स्टडी आए तो कौन सा टेलफोर्ड पहले आया, ट्रेसक्वेट, सीबीआर, मैकेडम, क्या उनका सही सीक्वेंस बताइए। अभय प्रकाश जी आप होशियार स्टूडेंट लगते हैं, लेकिन शायद शब्द लगा के आप ये ना कहें, प्लीज एक बार रीचेक कर लें उसे। लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहेंगे। बी ऑप्शन लोग करेक्ट बोल रहे हैं, क्या है भैया? बी ऑप्शन करेक्ट है, बिल्कुल सही बात है। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, ट्रेसेगुएट आया, टेलफोर्ड आया, मैकडम आया, फिर उसके बाद सीबीआर मेथड जो आपका चलता है, ठीक है ना, वाटर और मैकडम, ठीक है। तो ये आपका बी ऑप्शन करेक्ट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर 16 आपकी स्क्रीन पर, the principle involve in a collection and sampling. ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ो, आराम से पढ़ो। The principle involved in collection and sampling of particulate matter in which the particle are drawn through a device by deflecting them from their original path. कुल मिला के ये बात ये कह रहा है एयर पॉल्यूशन यानी कि एयर पार्टिकुलेट्स जो होते हैं उनको हम रिमूव करने की बात कर रहे हैं, जो पर्टिकुलेट मैटर जो होता है उसको हम रिमूव कर रहे हैं, और वो जो प्रिंसिपल इन्वॉल्व है उसमें वो इन्वॉल्व है by deflecting them from their original path. और वो डिवाइस ऐसा कौन सा डिवाइस करती है, ठीक है ना, वो कौन सा डिवाइस करती है। बिल्कुल सही बात है, बाकी चीजें तुमने सुनी भी नहीं होंगी, ठीक है ना, जो तुमने सुना है तुम उसी पे जाओगे और तुम ढीठ हो, तो बी ऑप्शन करेक्ट है, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 स्क्रीन पर आ चुका है। Which one of the following is useful, which one of the following is useful in functional evaluation of pavement. Shobhendra बोल रहे हैं सर न्यूमेरिकल भी सॉल्व करिए, न्यूमेरिकल भी बीच बीच में कराता रहता हूं। जो डीप न्यूमेरिकल है 7 बजे वाली अभी आरसीसी खत्म हुई, उम्मीद करता था आप उसमें कर रहे हैं। न्यूमेरिकल धीरे धीरे आएंगे, परेशान मत हो, कराता हूं हमेशा न्यूमेरिकल में, ठीक है ना, परेशान मत हो। देखिए हाँ हाँ, मिंटू कुमार ने बोला which one of the following is useful in functional evaluation of pavement. Functional evaluation जब हम पेमेंट का करते हैं तो इन्होंने बोला पी को हम लेते हैं। पहली बात तो ये आंसर गलत है, ठीक है। पीप थ्योरी अलग चीज होती है। पीप थ्योरी क्या होता है? परसेप्शन, Intellection, emotion, violation, peep theory से हम क्या क्या पता लगाते थे? रिएक्शन टाइम पता लगाते थे। तो थोड़ा आप उसको करेक्ट करेंगे। फिलहाल जब इसका सी ऑप्शन नहीं होगा तो कौन सा होगा? इसका सही ऑप्शन होगा पीएसआई। सही ऑप्शन है इसका पीएसआई। पीएसआई क्या होता है? प्रेजेंट, अच्छा सबने ही सी दिया था, सबने ही दे दिया था। अच्छा, पीसीयू पैसेंजर कार यूनिट होती वो अलग है। यहां पर बोल रहा है फंक्शन एवोल्यूशन ऑफ पेमेंट का पीएसआई के थ्रू करोगे, प्रेजेंट सर्विसेबिलिटी इंडेक्स, क्या कहते हैं इसे? प्रेजेंट सर्विसेबिलिटी इंडेक्स, ठीक है ना। इसके थ्रू हम कुछ न्यूमेरिकल अप्रोच भी लगाते हैं, अंदर की बातें यहाँ इतना अपने सिलेबस में नहीं है, तो हम वो पीएसआई की मदद से करते हैं। चलिए ठीक है, बात क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 आपकी स्क्रीन पर, with addition of lime in soil, अगर मैं सॉइल में लाइम की मात्रा को डालता हूं, फिर उसके बाद क्या करेंगे? लाइक करेंगे। Lime with addition of lime in soil, अगर सॉइल में हम लाइम की लाइम को डालेंगे तो क्या इफेक्ट पड़ेगा, जल्दी बताओ। देखो लाइम को अगर तुम सॉइल में डालोगे, किसको? Addition of lime in a soil, तो क्या होगा? लिक्विड लिमिट और प्लास्टिक लिमिट पर कुछ फर्क पड़ेगा। याद रखना, इस चीज को दिमाग में बैठा लेना। लिक्विड चेंज दोनों ही होगी। अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछ लेगा कि चेंज होगा तो बिल्कुल चेंज होगा, ठीक है ना। यानी कि देखो जब बात आई लिक्विड लिमिट की भी चेंज हो रही है, प्लास्टिक लिमिट भी चेंज हो रही है, तो कहीं ना कहीं प्लास्टिसिटी इंडेक्स भी बदल रहा है। क्या चेंज की मैं मैं सिर्फ चेंज की बात कर रहा हूं। आईपी क्या हो रहा है? आईपी चेंज हो रहा है। मैंने चेंज की बात किया, प्लस माइनस की भी बात नहीं की है। आंसर होगा सी करेक्ट, एल एल, यानी कि liquid limit changes very slightly, यानी कि बहुत कम चेंज होती है, लिक्विड लिमिट पे फर्क पड़ता है कम, और पीएल पर फर्क फर्क पड़ता है ज्यादा, यानी कि पीएल आपकी क्या करेगी, प्लास्टिक लिमिट ये ज्यादा चेंज होगी, ठीक है ना। ये कम चेंज होगी वो ज्यादा बदलेगी, यानी कि बात क्लियर है, यानी कि ये अगर कम बढ़ी वो बहुत ज्यादा बढ़ गई, ठीक है। अब ये बताओ आईपी, तो आईपी पे क्या फर्क पड़ेगा, जल्दी बताओ आईपी पे क्या फर्क पड़ेगा। मेरा तुम मैंने तुमको इसका आंसर बता दिया, सी ऑप्शन करेक्ट है। अब इस सी ऑप्शन को देख के मुझे आईपी पे चेंज बताओ, क्योंकि क्वेश्चन तो ऐसे भी आ सकता है ना। सी ऑप्शन करेक्ट मैंने बता दिया, अब इस पर आईपी पर क्या फर्क पड़ेगा, इसका चेंज तो होगा। अब मैं तुमसे पॉजिटिव नेगेटिव की बात पूछ रहा हूं।
प्रदीप बोल रहे हैं बी भी होगा सर, प्लास्टिसिटी इंडेक्स डिक्रीज होता है बी में। अच्छा, प्लास्टिसिटी इंडेक्स कहां पर मैंने यहां पर डिक्रीज लिख रखा है? प्रदीप भार्गव जी क्वेश्चन को शायद आपने गलत देख लिया, मैं थोड़ा जूम करता हूं, ठीक है ना। ये क्या करेगा, रिड्यूस करेगा। सबसे पहली बात तो ये हो गया, ये रिड्यूस करेगा, आपने ये बात बता दी। जब ये बात रिड्यूस करेगा तो इसका बी ऑप्शन कैसे हो गया? प्लास्टिसिटी इंडेक्स ये इंक्रीज लिखा है, ओके, शायद थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा। ये बेटा डिक्रीज नहीं प्रदीप जी, ये इंक्रीज लिखा है। और करें, ये देखो, ये ये इंक्रीज लिखा है, ये बी ऑप्शन का है, ये इंक्रीज है ये, ठीक है ना। आप इसको डिक्रीज पढ़ लिए, ये इंक्रीज है तो बी तो नहीं होगा, ठीक है। चलिए चलते हैं, उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा, सी ऑप्शन करेक्ट है। अगला, साउंड नहीं आ रहा क्या, चेक करो। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। हाँ प्रदीप भार्गव जी, मैंने तो कुछ कहा ही नहीं, मैंने वही तो कहा कि तुमने उसको गलत पढ़ लिया, तो मैंने जूम करके देखा, एक्चुअली इससे ज्यादा जूम हो नहीं रहा था, ठीक है, इससे ज्यादा जूम हो नहीं रहा था। चलो next, the load carrying capacity of individual friction pile is दो सौ kilonewton. What is the total load carrying capacity of group of nine such piles with, अरे शुभेंद्र जी न्यूमेरिकल आ गया। हाँ प्रदीप को हार्ड कॉपी भिजवाई जाएगी, और हार्ड कॉपी सिर्फ पता किसकी, इंक्रीज शब्द की बस, क्योंकि उन्हें दिक्कत इंक्रीज और डिक्रीज में थी, पूरा तो वो पढ़ लिए थे, इंक्रीज शब्द की सिर्फ ऐसा। चौदह सौ चालीस रट के बैठे हो, हटो, रट के बैठे हैं ये लोग, हो गलत बात। तो क्या कैसे किया भाई, कैसे किया? एफिशिएंसी इसको गिवन है, एफिशिएंसी कैसे निकाल, एफिशिएंसी आपको गिवन है, इनटू में और क्या कर देंगे, तो लोड एंड कैपेसिटी हम भी पढ़ लें, दो सौ kilo, what is the total load capacity group of nine sulphur well, efficiency, efficiency factor आपको 0.8 गिवन है, ठीक है ना। कैपेसिटी ऑफ सिंगल पाइल कितनी होगी, फॉर्मूला लिखे दे रहा हूं, capacity of single pile, capacity of single pile into में कितनी है सिंगल पाइल, इंडिविजुअल आपकी 200 दे रखी है, ठीक है ना, ये आपको दे रखी है 200, और इनटू में क्या कर दोगे, नंबर ऑफ पाइल्स, यही तो किया होगा, यही तो किया होगा, सरल सा क्वेश्चन था। तो क्या करोगे, 0.8 कर दिया, इनटू में कैपेसिटी आपकी 200 हो गई, और इनटू में ये 9 पाइल्स हो गए, यही किया होगा कुछ, यही किया, ऐसी ही बदतमीजियां की थी, तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो गया। चलिए बात क्लियर है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर 20 क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर 20 में, under which one of the following categories is the river Ganga classified in the reach through UP and Bihar. यानी कि जो रिवर गंगा है, ठीक है ना, जो गंगा नदी है, अच्छा, संध्या सिंह ने मुझे थैंक यू बोला, लेकिन वो किस बात के लिए बोला इसका अभी तक मुझे खुलासा नहीं हुआ है। Under which one of the following categories is the river Ganga classified in the reach through UP and Bihar? उस यूपी एंड बिहार के रीजन में बता रही है, मतलब बता पूछा है कि उस रीजन में गंगा रिवर आप किस कैटेगरी के अंदर आती है? स्टेट रिवर के मेंडरिंग रिवर, ब्रेडेड रिवर या डेल्टाइक रिवर? बिल्कुल सही, बी ऑप्शन करेक्ट है, मेंडरिंग रिवर की कैटेगरी में आती है, ठीक है ना। किसके में नहीं पता था तो पता कर लेंगे, ऐसे पता लग गया, ठीक है बेटा। चलिए तो इसी बात पे लाइक करेंगे, ठीक है ना, इसी बात पे क्या करेंगे, लाइक करेंगे। नहीं पता था तो पता लगा लो, मेंडरिंग रिवर है, ठीक है। चलिए बात क्लियर है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहेंगे बेटा। चलिए नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन नंबर 21 आपकी स्क्रीन पर कुछ इस तरीके से आएगा। Influence factor, influence factor for immediate settlement of footing depends on its, क्या बोल रहा है ध्यान से पढ़िए। बोल रहा है इन्फ्लुएंस फैक्टर की बात कर रहा है, किसकी इन्फ्लुएंस फैक्टर की? वो पूछ रहा है इमीडिएट सेटलमेंट के केस में इन्फ्लुएंस फैक्टर। नहीं नहीं क्रिस पंडित, ध्यान ध्यान की बात नहीं है। एक्चुअली बात ये होती है कि मैं कमेंट, आ, कमेंट पे बहुत पैनी नजर रखता हूं, तो कुछ भी मुझे ऐसा कमेंट दिखता है तो मैं उसको देख लेता हूं, और जो मुझे नहीं देखना है कमेंट उसे मैं नहीं देखता हूं, ठीक है। ऐसी षड्यंत्र के तहत मैं आपको पढ़ाता हूं। चलो इन्फ्लुएंस फैक्टर आपसे पूछा, देखो इन्फ्लुएंस फैक्टर जब पूछा है तो इमीडिएट सेटलमेंट के लिए पूछा, तो इसका फॉर्मूला जरा देख लेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। तो क्या है, क्यू कैपिटल बी अपॉन में इन्फ्लुएंस फैक्टर अभी तक नहीं आया, ठीक है ना, वन माइनस म्यू स्क्वायर और I F, ये रहा इन्फ्लुएंस फैक्टर, ठीक है। तो ये रहा आपका इन्फ्लुएंस फैक्टर, किस किस चीजों पर डिपेंड कर रहा है, ये आपका डिपेंड कर रहा है साइज, शेप, रिजिडिटी और लोकेशन। डी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है ना। क्या हो जाएगा, ठीक है ना, डी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। इसी बात पर लाइक करेंगे, जानना जरूरी है। क्वेश्चन नंबर 22 आपकी स्क्रीन पर, settlement due to creep in soil, settlement due to creep in soil is contingent on, बताओ तो सेटलमेंट ड्यू टू क्रीप के कारण सेटलमेंट किसमें, प्राइमरी, सेकेंडरी, इनिशियल, कंपैक्शन। जल्दी से बेटा बताओ, सेटलमेंट ड्यू टू क्रीप किसमें पाया, प्राइमरी, सेकेंडरी, इनिशियल।
अच्छा सॉरी, भूल गया था मैं, भूल गया था और उसके लिए मैं माफी चाहूंगा, ठीक है ना। माफी ऐसी हो कि अगर उसके लिए थोड़ा बहुत हम्म, वो बाद में देखेंगे। विक्रांत मौर्य जी का आज बर्थडे है, ठीक है ना, तो सारे लोग क्या करें, विक्रांत मौर्य जी को एकदम दिल से क्या करेंगे, उनको विश करेंगे। क्या करेंगे विक्रांत मौर्य जी को हैप्पी बर्थडे। एक तो यार कई सारे विक्रांत हैं, मुझे अभी भी कंफ्यूजन है विक्रांत मौर्य ही का था कि किसी और का था, शायद मौर्य का ही है, नहीं होगा तो फिर भी मन जाएगा, क्या दिक्कत है। तो विक्रांत मौर्य को क्या करेंगे, हैप्पी बर्थडे विश करेंगे सारे लोग और उनसे कहेंगे जियो जियो तुम साठ पैंसठ साल और साल के दिन हो वही तीन सौ पैंसठ वाले। तो इस तरीके से उनको विश करके उनको अच्छे गुड लक की क्या करेंगे। चलो पढ़ाई पे ध्यान दो बेटा। कि क्वेश्चन नंबर 22 क्या है, सेकेंडरी कंसोलिडेशन, एकदम करेक्ट। आपने जो बोला सेटलमेंट ड्यू टू क्रीप किसके अंदर है, किसमें आपका जो होगा वो आएगा सेकेंडरी कंसोलिडेशन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, question number 23। In modal choice studies which one of the following factor influences the shape of diversion curve? जल्दी। अरे विक्रांत मौर्य, एक्चुअली विक्रांत जी आए ही इसीलिए थे, मैं अब पढ़ तो रहे थे शुरुआत से ही, तो उन्होंने ये कहा कि ये सारा बर्थडे नहीं विश हो रहा है, ठीक है। तो उन्होंने कहा, तो उन्होंने अलग से कहा कि सर मैं सिर्फ लाइक करने आया था। होता है ऐसा, और ये इसमें कोई बुराई नहीं है, क्योंकि जब मुझे याद ना हो तो याद दिलाने में कोई बुराई नहीं है। अब तो मेरा बर्थडे कोई विश करता नहीं है, लेकिन काफ़ी बार होता है कि किसी को कॉल करो, कॉल कर करके कहते हैं हम, ऐसे कॉल करो बीस पच्चीस मिनट दोस्त बात भी कर लेते हैं, फिर हम रखने वाले होते हैं जब कॉल तो कहते हैं यार बर्थडे था आज, कहते अच्छा खैर अब तो एक्साइटमेंट ही नहीं रह गई। In a modal choice study which of the following factor influence the shape of diversion curve, जल्दी बताओ, ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ो और बताओ। रेसिडेंशियल डेंसिटी का आंसर यहाँ पर बता रहे हैं, ठीक है ना। ये होती क्या है वैसे, इतना खतरनाक आंसर दिया है आपने, हकीकत है इसका जो आंसर होता है वो है आपकी क्या बेटा, ट्रिप पर्पस। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ो, मॉडल चॉइस स्टडी हम कर रहे हैं, विच, ये सब छोड़ो क्या लिखा, which one of the following factor influences the shape of diversion curve. Diversion curve का शेप हम क्या रखें, कैसे रखें, ये किस पर डिपेंड करेगा। हमने जब हाईवे पढ़ी थी तो हमने ट्रिप, हम ट्रिप्स तो नंबर ऑफ ट्रिप्स तो हम काउंट करते ही थे, ठीक है ना। हम इस पर्टिकुलर लेंथ उस पे, मतलब पर्टिकुलर रोड पे, पर्टिकुलर स्ट्रेच पर कितनी नंबर ऑफ ट्रिप्स, ठीक है ना, कितने नंबर ऑफ व्हीकल्स की ट्रिप्स किस तरीके की लगी, ठीक है ना, तो उसके हिसाब से हम डाइवर्जन कर्व को डिसाइड करते हैं मॉडल चॉइस स्टडीज के अनुसार, ठीक है। चलिए next question, question number 24, Danish ground is a special type of ground which is Danish ground. जल्दी बताइए डेनिस ग्राउंड। कल आपने ग्राउंड के बारे में जाना था, स्पर के बारे में जाना था, ठीक है ना। तो वैसी उसी में टाइप्स ऑफ ग्राउंड में आपका आ गया है, एक होता है स्पेशल टाइप का ग्राउंड जिसे हम कहते हैं डेनिस ग्राउंड, ठीक है ना। तो ये कौन किस किस तरीके का होता है, ये आपका टी शेप का होता है, कुछ इस तरीके का ग्राउंड होता है, ठीक है ना। ये कुछ टी शेप का ग्राउंड होता है, तो ये टी हेडेड हो गया, ठीक है ना। ये कौन सा हो गया, टी हेडेड, ठीक है ना। ये आपके कौन सा होगा, ये टी हेडेड ग्राउंड आपका हो गया, ठीक है बेटा। जो लोग नए जुड़ रहे हैं चैनल को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहेंगे बेटा। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपकी 25 स्क्रीन पर आ चुका है। What is the chemical symbol for ice as per the UNESCO terminology? UNESCO की टर्मिनोलॉजी के अनुसार आइस का केमिकल सिंबल, आइस का केमिकल सिंबल क्या है, जल्दी बताएंगे। सामने केमिस्ट्री के टीचर भी हैं, बहुत मतलब तगड़े वाले हैं, वो वो उनसे पूछ लें, आप ना बता पाओ तो। विजार्ड और मैथ्स भी आ चुके हैं, ठीक है। जल्दी बताओ, इसका बी ऑप्शन करेक्ट है, एच टू ओ, ठीक है ना। यूनेस्को के टर्मिनोलॉजी के अकॉर्डिंग आइस का जो सिंबल है वो आपका एच टू ओ ही है, ठीक है। चलिए बात क्लियर है, बी नहीं सिर्फ आपका बी, डी नहीं सिर्फ बी होगा, बी ऑप्शन इसका करेक्ट है। प्रशांत सी बोल रहे हैं हॉकी टाइप। बेटा हॉकी टाइप नहीं होता, हॉकी टाइप अलग होता है। जो डेनिस का शेप होता है वो टी हेडेड होता है, हॉकी टाइप ग्राउंड आपका अलग है, वो मुड़ा हुआ होगा ना हॉकी जैसा। बात को समझिए आप। अभिषेक मौर्य जी बोल रहे हैं फर्स्ट क्लास है, तो भैया आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आपसे techpur को आपकी उम्मीदों पर खरा उतरे। Next, which one of the following causes ravelling in the bituminous pavement? Ravelling एक प्रकार का डिफेक्ट है। रेवलिंग क्या है? एक प्रकार का डिफेक्ट होता है। रेवलिंग क्या होता है? एक प्रकार का डिफेक्ट होता है बिटुमिनस पेमेंट पे, और ये किस वजह से होता है वो आपसे पूछा गया है। अभिषेक मौर्य जी आपका स्वागत है। रेवलिंग एक प्रकार का डिफेक्ट है, बताइए अब जरा। Which one of the following causes ravelling in the bituminous pavement? Use of the soft bitumen. देखो रेवलिंग में होता क्या है मैं आपको बता दूं, एक देसी पन में थोड़ा। रेवलिंग में क्या होता है, जो आपका जो फाइन एग्रीगेट्स और कोर्स एग्रीगेट होते हैं वो झड़ने से लगते हैं, कुल मिला के उसमें से सरफेस में से निकलने से लगते हैं, ठीक है। तो ये किस लिए होगा?
सॉफ्ट बिटुमिन, सॉफ्ट बिटुमिन का कोई खेल इसमें सोच सकते हो कि सर अगर बिटुमिन कम इस्तेमाल करेंगे तो चिपकेगा नहीं, लेकिन ऐसा होता नहीं है, ठीक है। एक्सेसिव बिटुमिन ये तो होगा ही नहीं एक्सेसिव का, लो बिटुमिन ये भी नहीं। Use of open graded aggregate, open graded का मतलब एक प्रकार से कि आपके गैप ग्रेडेड से क्रिएट कर दिए गए, ठीक है ना, जो यूनिफॉर्मिटी नहीं है वहां पर ठीक तरीके की, ठीक है ना, एग्रीगेट में आपकी क्या है, यूनिफॉर्मिटी नहीं है, तो इन that case जो आपका होगा वो रेवलिंग आपकी एक प्रकार का डिफेक्ट होगा, वो उसके ओपन ग्रेडेड एग्रीगेट के कारण अकर हो जाएगा। बात क्लियर है? तो क्वेश्चन नंबर 26 का क्या आंसर हो गया बेटा, इसका हो गया डी ऑप्शन करेक्ट है, तो अपना आंसर सही कर लें। अब इसमें मुझसे बहस मत करियो, ठीक है ना, इसमें बहस नहीं करेंगे आप, ठीक है। चलिए, क्योंकि जो उसमें एग्रीगेट्स होते हैं वो उसमें निकलने लगते हैं सरफेस से, ठीक है। चलिए next question number 27, giving that the base, ये क्वेश्चन हमने जानबूझ के रखा है। अब वो इंपॉर्टेंट बात आ ही गई। दो लोगों, दो लोगों ने कमेंट किया था, कमेंट तो बहुत सारे थे, एक, एक ने आदरपूर्वक, और उन्होंने ये कहा कि सर आप गुस्सा मत होना, मैं गुस्सा बिल्कुल भी नहीं होऊंगा। उन्होंने, मुझे नाम नहीं पता है, उन्होंने कमेंट करके ये बोला कि सर आपने गलत बताया, जो डेल्टा ड्यूटी कल, ये कल वाला क्वेश्चन है, डेल्टा ड्यूटी, बस अंतर इसमें यह है कि कल वाले क्वेश्चन में यहां पर एक जीरो अतिरिक्त था, ठीक है ना। मैंने जो डेल्टा ड्यूटी के लिए बताया था, मैंने आपको क्या बताया था, आठ सौ चौंसठ बी बाई डी सेंटीमीटर में, यही तो मैंने आपको बताया था। क्या ये चीज गलत थी? क्या ये चीज गलत थी? बताइए, क्या ये चीज गलत थी? ये टाइमर सात घंटे बाद आपकी विवेक सर की मैराथन बारह घंटे की स्टार्ट होगी करंट अफेयर की। एट सिक्स, ये मैंने फॉर्मूला आपको बताया, बी की वैल्यू बेस पीरियड आपको सौ दिन दे रखा है, ठीक है, डेल्टा आपको निकालना है शायद, हाँ, और ड्यूटी आपको गिवन है, ड्यूटी आपको गिवन है, इसको हटा दो, ये तो मैंने ऐड कर लिया, ड्यूटी आपको गिवन है, ये कुछ, ये क्यों, ठीक है ना, कल जो मैंने बताया था वो यही बताया था, फिर भी तुमने कहा कि सर आपने गलत बताया, ऐसे भरोसा उठ जाएगा, काहे का भरोसा उठ जाएगा? मैंने कल दो ही चीजें मैंने तुमको बताया था, इस ये तो क्वेश्चन तो कहीं से गलत था ही नहीं। हाँ, फ्लाइट वाला जो कुछ था, एक फ्लाइट वाली चीज थी, वो मैंने कहा था, उसमें मैंने बोल दिया था कि आपको मैं अगले दिन बता दूंगा, उस पर पॉइंट है। तो जब मैंने उस चीज पे तुमको बोल रखा है कि मैं बता दूंगा, it means मैं बता दूंगा, तो उसमें ऐसी क्या बात आ गई जो तुम इतना नाराज हो गए? ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आपने वो रेस्पेक्ट, पूरी रिस्पेक्ट के साथ पूछा तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। अब इसको, ये क्वेश्चन सरल है लेकिन फिर भी डाल लिया है, आठ सौ चौंसठ इंटू सौ और अपॉन में क्या करेंगे, एक हज़ार हो जाएगा, तो ये जीरो जीरो, ठीक है ना, इसको जरा कर लो, एट्टी सिक्स पॉइंट फोर इसका आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है बेटा।
ठीक है ना। तो मैंने कल गलत नहीं बताया था, आप एक बार चेक कर लेंगे उस चीज को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 बोल रहा है which one of the following is a major, following is not a type of major storm precipitation. अच्छा, एक और किसी ने कहा, एक, एक हमारे पुराने मित्र हैं, सॉरी मित्र नहीं है, सॉरी पुराने स्टूडेंट हैं, यहीं से जुड़े हैं, मयंक पालीवाल करके, और वो जब से मैं पढ़ा रहा हूं और तो वो काफ़ी प्यार भरे कमेंट करते रहते हैं। ऑनलाइन में भी आएंगे तो भी एक आध तो गरियाई देंगे, एक आध गाली तो देते ही हैं वो। तो ऑफलाइन कमेंट में भी अच्छे अच्छे शब्द मेरे लिए बोलते रहते थे। तो कल उन्होंने ये बोला, उनका भी कमेंट सुनना, ठीक है ना, हाँ इस उस, उनका भी कमेंट सुनना क्या था, फ्रंटल एयर मास, इसका बी ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन को पढ़ो पहले, क्या बोल रहा है, not a major बोल रहा है, इनमें से कौन सा मेजर नहीं है, वीक है, मेजर नहीं है यानी कि जिसका प्रभाव बहुत कम पड़ता है, वीक प्रभाव पड़ता है। तो ऐसा है आपका एयर मास स्टॉर्म, ऐसा जो होता है वो होता है आपका air mass storm. Frontal orographic, orographic तो आपको इंडिया में रेनफॉल जो होती है वो एयर मास स्टॉर्म होता है, ये एक प्रकार की वीक स्टॉर्म होती है, ठीक है ना, जिसे हम कहते हैं मेजर नहीं है। बात क्लियर है? चलिए, तो मैं कुछ कह रहा था, हाँ, तो मयंक पालीवाल जी थे, उन्होंने भी कमेंट किया, उन्होंने कमेंट क्या किया वो मैं शेयर करना चाहूंगा, ऐसे कमेंट में डेफिनेटली शेयर करता हूं। उन्होंने कहा कि अरे ओ Exampur वालों, उन्होंने पहले क्या है ललकारा, उन्होंने कहा अरे ओ Exampur वालों कि आपने किस टीचर को रख लिया, ठीक है ना, इन इस टीचर से तो कोई मोटिवेशन मिलती ही नहीं है, ये खुद एक नंबर का आलसी है। ये शब्द बता रहे ऑफलाइन कमेंट में होंगे कल के में, अब वहां जाके कुछ तुम लोग बकवास मत करने लगना, ठीक है ना, जो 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 जैसा बोल रहा उसको एज it रहने दो। तो उन्होंने मेरे लिए शब्द प्रयोग किए। तो पहली चीज, मयंक पालीवाल तो बहुत पहले से जुड़े, मैं इनके नाम को अच्छी तरह चर्चित हूँ, एक्चुअली मैं अपने हेटर्स को नहीं बोलता हूँ, ठीक है। तो पहली चीज तो इनके लिए ये थी, मैंने कहा यार यार इस बंदे को आज पता लगा कि मुझे रखा है Exampur ने। Exampur में तो मैं डेढ़ साल से हूँ, दो साल पूरे होने होने जा रहा है, तो हो सकता है याददाश्त उसकी कमज़ोर हो गई हो, बीच में कुछ दिमाग वहाँ किसी ने मार आर दिया हो, काम तो वैसे ही होते थे। तो तो पहले मयंक जी, पहले तो ये है कि मैं यहाँ डेढ़ दो साल से हूँ, उसमें नया नहीं हूँ तो रख लिया। हाँ, और दूसरी चीज़ ये है कि आलसी हूँ, और तीसरी चीज़ ये है कि तुम बोल रहे हो कि मोटिवेशन नहीं मिलता, तो तुम यार अभी एई की वैकेंसी आई थी जनवरी में, दिसंबर में लास्ट में, और एक साल पेपर आने वाला है, तुम अभी तक मोटिवेशन नहीं ढूंढ रहे हो। तो अगर तुम अभी मोटिवेशन ढूंढ रहे हो तो मत ढूंढो, ठीक है ना, आप मोटिवेशन भी कुछ नहीं कर पाएगा। अब तो बात निकल चुकी है हाथ से, ठीक है ना, बात क्लियर। अब तो क्या है, बात निकल चुकी है हाथ से, बात क्लियर है।
तो मयंक से बड़ा ये कहना था मेरा, मैंने कहा तुम अभी तक मोटिवेशन ढूंढ रहे हो, वो लड़का आज भी मोटिवेशन की तलाश में है, जग जग हर चैनल पे जाके देख रहा है कहां मोटिवेशन मिले, कंटेंट नहीं देख रहा वो, वो मोटिवेशन देखता सबसे पहले कि हाँ इस टीचर से मोटिवेशन मिल रही है उसे। और ऐसी मोटिवेशन देते देते एग्जाम आ गया और एग्जाम के 3 दिन पहले उसे कहीं ना कहीं से मोटिवेशन मिल जाएगा, फिर वो एग्जाम में मोटिवेशन लिख के आ जाएगा। चलो नेक्स्ट, मोटिवेशन अंदर से आती, किसी इंसान से नहीं आती। अगर मैं तुमको झूठ बोलूं, ठीक है ना, कि मैं ऐसा मैं वैसा, तो मैं खुद खुश नहीं रह पाऊंगा, मुझे लगेगा क्या मैं किसी से ड्रामे कर रहा हूं, मैं ऐसा ही हूं। अगर तुम मुझसे कुछ सीखना ही चाहते हो तो आ-, आलस आलस सीख गए, वो भी तो नहीं सीख पाए होगे तुम। और अगर सीख गए तो आओ कभी कॉमेडी मैदान में आइए, हमारे साथ करके दिखाइए आलसपना, हम भी देखते हैं कितने बड़े आलसी हो। The major source of carbon monoxide is the urban, in the urban atmosphere is due to. Carbon monoxide का मेजर सोर्स क्या है, जल्दी बताएंगे भाई इसका आंसर। सीओ की मेजर सोर्स अर्बन एरियाज में क्या होता है? Incomplete combustion of fuel, C option correct है, इनकम्प्लीट कंबशन ऑफ फ्यूल इसका मेजर सोर्स होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन नंबर 30 क्या बोल रहा है? Deep ponds in which oxygen is absent except perhaps across a relatively thin surface layer are called. Abhishek Maurya ji, मैंने आपकी बात सुन ली है, तो कृपया आप अब इसका आंसर करें। मनीष सिंह बघेल को क्यों डांटे? एनारोबिक, बिल्कुल सही, एनारोबिक पॉन्ड्स इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। तो ये रहे आज आपके लिए सिर्फ 30 ही क्वेश्चन लाया था, सरप्राइज था, ऐसे सरप्राइज देते रहते हैं। आज सिर्फ 30 ही क्वेश्चन थे, ठीक है ना, सिर्फ 30 थे। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन लेकिन अलग थे, क्वेश्चन कुछ नए थे, एक आध ही होंगे जो आपके मिक्स होंगे, ठीक है ना। अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी चल रही, क्वेश्चन का लेवल है अच्छा, विश्वास मानो मुझे टाइम लगता है छांटने में, और हम टाइपिस्ट की भी पूरी गलती नहीं दे सकते क्योंकि हम क्वेश्चन को छांट छूट के उसे 5 बजे तो हम देते हैं टाइप करने को, तो बेचारा वो और वो कह देते हैं कि 1 घंटे में चाहिए, ठीक है ना। तो हालांकि 1 घंटे में देता नहीं है, वो भी कहता है कि तुम एक घंटा बोलो तो हम दे थोड़ा देंगे एक घंटे, वो देता हमें वही आठ साढ़े आठ नौ पे ही है, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। तो आज के लिए इतना ही। अच्छा, जिन्होंने लाइक शेयर नहीं किया है, करंट अफेयर की क्लास सात, टाइमर देख लो, सात घंटे एक मिनट इकतीस सेकंड, अब तीस सेकंड के बाद सुबह विवेक सर की छह बजे करंट अफेयर की क्लास होगी, जिसमें आपको जनवरी से जून 2019 पिछले छह महीने का करंट अफेयर, ये जून 2019 सही लिखा है, अगर जनवरी से जून 2019 होगा तो ये पिछले छह महीने कहां से हो गए, सोचो ना, पिछले साल तो पिछले छह महीने उसमें हटाओ यार, गलत थंबनेल बना है, क्योंकि पिछला छह महीने तो जनवरी 2020 हो गया ना, ठीक है। चलो हाँ, तो यही है, ठीक है। तो ये था विवेक सर की क्लास को अटेंड करना, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है वो, ठीक है ना। सुबह से लेके और बाकी क्लासेस ऑफ रहेंगी Exampur चैनल पर। मेरी क्लास होगी, जितेंद्र सर की क्लास होगी, अजय सर की भी क्लास होगी कल, ठीक है ना। लेकिन जो सुबह की क्लासेस होती हैं सात बजे, आठ बजे, नौ बजे, वो नहीं होंगी कल। तो आज के लिए फिर इतना ही चलते हैं, और अपना रिव्यू अपने ऑफलाइन कमेंट में देते रहिए। मयंक पालीवाल से यही उम्मीद करूंगा कि आपको मोटिवेशन की आखिर में जो आप तलाश थी वो आपको कहीं ना कहीं मिल ही जाए, ठीक है ना। देखो अब ऑन अ सीरियस मोड या नोड जो भी कहते हो, ऑन अ सीरियस नॉच, थोड़ा स्पेशल शब्द, एक शब्द मैं आपसे बोलूंगा, एक स्टोरी अपनी बताता हूं, ठीक है ना। अब हो गए क्वेश्चन, जिनको जाना वो जा सकते हैं। एक स्टोरी, कोई स्टोरी स्टोरी नहीं सुनो पहले, ऐसी एक सेकंड की बात है कि एक इंसान का अपना एक नेचर होता है, ठीक है ना, एक अपना नेचर होता है, ठीक है। तो नेचर में अगर मैं यहां पर आ जाऊं और एक सीरियस सा चेहरा बना के, सीरियस सा एटीट्यूड बना के मैं आपको वैसी ही बातें करने लगूं तो हो सकता है आपको अच्छा लगे, एक दो दो दिन तीन दिन अच्छा लगेगा, लेकिन मुझे कंफर्टेबल फील नहीं होगा, क्योंकि वो जो मैं दिख रहा हूं वो मैं हूं नहीं, ठीक है। इस बात को समझो, जो मैं तुम्हें दिख रहा हूं वो मैं हूंगा नहीं फिर। तो इसलिए मेरी एक अपनी सोच है, मेरी अपनी सोच है कि अगर टेंशन फ्री रहना है तो जैसे हो वैसे रहो, और मैं जैसा हूँ, अब हर किसी को खुश करने के लिए थोड़ा ना बैठा हूँ यार, किसी को बुरा लगता हूँ, किसी को अच्छा लगता हूँ, अच्छा तो खैर किसी को नहीं लगता हूँ, बुरा ही सबको लगता हूँ, लेकिन उसमें खुद को अच्छा लगता हूँ, सबसे बड़ी बात यह है। तो कुल मिला के ये है कि आपसे भी मेरी एक अपील है, अनुशासन में रहो, बस मेन मुद्दा ये है। अगर आपका कोई एम है, उस एम के लिए पर्टिकुलर कुछ अनुशासन ज़रूरी है, तो आपको अनुशासन में रहना पड़ेगा। डिसिप्लिन का मतलब ये नहीं होता कि तुमने हंसना बंद कर दिया, डिसिप्लिन का मतलब ये नहीं होता कि तुम अपने नेचर को चेंज कर लिया। डिसिप्लिन का मतलब ये होता है कि जो चीज़ आपको समय व्यर्थ कर रही है, जो चीज आपको डैमेज कर रही है, ठीक है ना, उन चीज को हटा के और अपना एम पर फोकस करना और उसके लिए जो जो चीजें हैं वो करना, वो होता है अनुशासन, जिसे हम कहते हैं अनुशासन जिंदगी जीना। मैं ये नहीं कहता मेरी जिंदगी अनुशासन, मेरी अनुशासनहीन है, लेकिन मैं फिर भी बता रहा हूं आपके लिए कि ऐसा कर लेना, ठीक है। तो ऐसे ही हैं कुछ चीज़ें, अपना अपना नेचर होता है, मेरा ऐसा ही है, मैं ऐसा क्यों हूँ, मैं वैसा क्यों हूँ, मैं ऐसा ही हूँ, ठीक है। बात उम्मीद करता हूँ चीज़ें समझ आ रही होंगी। बाकी क्रैश कोर्स जल्दी से आ जाएगा। तो आज के लिए इतना ही करते हैं, मुलाकात होगी कल आपसे इसी समय पर रात 10 बजे कुछ अच्छे क्वेश्चनों के साथ, कुछ और बेहतरीन क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए good night all of you. अपना ख्याल रखिए, घर वालों का ख्याल रखिए। लव you all. जय हिंद, जय भारत।